नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, हर महीने की तरह ये मई का महीना vrishchik rashi वालों के लिए कैसा गुजरने वाला है, कैसा रहने वाला है और क्या-क्या हमें सावधानियां इसके अंदर बरतनी चाहिए। तो vrishchik rashi के चौथे स्थान के अंदर शनि विद्यमान है। तो पहली तो बात यह है कि vrishchik rashi वालों को शनि की ढैया चल रही है, लेकिन ये ढैया तो लंबी चलेगी, लेकिन एक बात का ध्यान रखना, कुछ यश अपयश के बीच आपको प्रॉपर्टी का लाभ भी ये करवा सकती है, यश भी आपको ये दिलवा सकती है। और लेकिन कोई भी आपके व्यापार है या राजकार्य है या कोई नौकरी है, उसके अंदर कोई व्यवधान उत्पन्न हो सकता है। शत्रु जरूर आपके निपटेंगे, लेकिन मन के अंदर क्रोध रहेगा, ये आपको संभालना होगा। राहु आपके पंचम स्थान में है। अगर आप पढ़ने वाले हैं तो पढ़ाई पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि इस समय पर आपका प्रमाद, आपका आलस्य भविष्य के लिए आपके लिए नुकसानदायी हो सकता है, तो इसका आपको ख्याल रखना चाहिए। बाकी यात्राएं होंगी, रुकावटें भी होंगी और उनके अंदर आपको लाभ भी प्राप्त होंगे, लेकिन मन के अंदर जो है क्रोध अधिक हो जाएगा, उसके कारण से कई बनते हुए कार्य आपके पीछे हट सकते हैं, रुक सकते हैं, व्यवधान आ सकता है। तो अब बृहस्पति ये आपके सप्तम स्थान के अंदर हैं, तो निश्चित रूप से जो है शादी विवाह आदि जो है आपके ये संपन्न करवाने वाले हैं और आपके घर की और व्यापार की वृद्धि करने वाले हैं। कोई ना कोई नया व्यापार आपका जो है इस समय पर संभव है। अब मैं दैनिक राशिफल आपको देने का प्रयास कर रहा हूँ। 1 और 2 तारीख ये जो है आपके लिए सुखद है, उन्नति कारक है, विजय कारक है, लेकिन 3-4 तारीख में आपको जो है कुछ चिंताएं हो सकती हैं। किसी के द्वारा कोई गलत समाचार आ जाने के कारण से मन में चिंता रहेगी। 5-6 तारीख आपकी बहुत बढ़िया है। 7-8 तारीख आपके लिए कोई विवाद की हो सकती है। कहीं किसी के साथ कोई विवाद हो जाए तो उसकी सतर्कता आपको बरतनी चाहिए। अपना व्यवहार आपको शुद्ध रखना चाहिए, अपनी जो है वाणी को आपको शुद्ध रखना चाहिए। 9-10 तारीख आपके लिए सुखद रहेगी, लेकिन 11-12 तारीख में आपका स्वास्थ्य गिर सकता है। लंबी कोई यात्रा हो तो उसको स्थगित करना चाहिए। नया व्यापार, नया काम इस समय पर आपको नहीं करना चाहिए। और इसके अलावा अब आपकी 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 और 20 तारीख तक के ये 8 दिन आपके बहुत अच्छे गुजरने वाले हैं। इसके कोई भी आपका कार्य है तो इस समय पर आपको कर लेना चाहिए, वो कार्य आपका सफल होगा, उसमें यश और प्रतिष्ठा भी आपकी बढ़ेगी। और ये समय अगर हाथ से चला गया तो बाद में पछताने के सिवाय और कुछ नहीं रहेगा, इसलिए इस समय का सदुपयोग कीजिएगा। यानी हर प्रकार का लाभ इस समय पर आपको होने वाला है। और जो 21-22 तारीख है, इस समय पर कोई क्षति, कोई नुकसान, कोई धोखा आपको हो सकता है, तो उसके लिए आपको संभल करके चलना होगा। लेकिन 23, 24, 25, 26, 27, 28 और 29, ये 7 दिन आपके बहुत बढ़िया गुजरने वाले हैं। इसके अंदर कई आपके ऐसे काम हैं जो बहुत दिनों से संपन्न नहीं हो पाए, वो इस समय पर आपके संपन्न होंगे। भाइयों का सहयोग मिलेगा, मित्रों का सहयोग मिलेगा, कुटुंब के अंदर अच्छा माहौल रहेगा, धन की वृद्धि आपको जो है प्राप्त होगी। 30-31 तारीख में आपको थोड़ी बहुत चिंताएं जो हैं वो सताएंगी, इसलिए उस समय पर दूध और चीनी का दान करें। ये जानकारियाँ मैंने आपको दी। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के और कार्यालय की कुछ सेवाएं हैं वो अर्पण करके और आप लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।